हेलो डियर इस्टुरेंट्स, वेलकम बैक टू दे रियल कॉंसिप्ट, आज का जो हमारा टॉपिक है, मेंली होता क्या है, इलेक्टिसिटी एंड करेंट हमने कम्प्लीट पढ़ाय था, लेकिन यहां से जो आज का मैं स्पेसल वीडियो बना रहा हूं, बेटा, फिक्स है कि आ आप क्विश्चन को देखोगे और एंसर सडेन दोगे, मतलब एक दम क्लियर देखो, अगर यहां से सवाल आ जाते हैं, तो मैं मेंली डिसकस करने वाला हूं, वीट स्टोन ब्रिज देख के बस कैसे पहचाने, आपको कलम चलाने के आउशक्ताने, सिर्फ सवाल देख के पह आपको समझाओंगा कि अगर ऐसा कुष्चन कभी आपको दिखाई देदे इलिक्टिसिटी में, तो डिरेक्ट आप सॉल्व कर देना कैसे, देखो, यह निमेरिकल पार्ट है हमारा आज का, निमेरिकल पार्ट है, और कहां से स्टार्ट करते हैं, देखो, निमेरिकल आपक आप जानते हैं, और इसको मैं सिर्फ सिंपली सो करने के लिए बता देता हूं, देखो, है क्या, वीट स्टोन ब्रिज, देखो, कुछ ऐसे चार सरकिट होते हैं, और यह जुड़े होते हैं, एक बैटरी के थुरू, यही आपको कहा दाता है, वीट स्टोन बिज, आप कोई भी चार भुजाओं वाला वर्ग लो, देखो ऐसे, चार भुजाओं वाला वर्ग लो, और चारो भुजाओं में एक एक रजिस्टेंस जोड़ दो, ठिक, सुनते जाना बारी किसी क्योंकि बनता है, कैसे मैं यही समझा रहा हूं, ठिक, यह है, बना दिया हमने, चार भुजाओं वाला वर्ग लिए, चारों में एक एक रजिस्टेंस जोड़ दो, किसी भी एक विकरण में एक र zwischen समझते हैं, डाइगनल में रिजिस्टेंस जोड़ दो और जो बचा diagonal है उस diagonal में battery जोड़ दो तब जो shape बनता है वो कहलाता है wheatstone bridge इसी shape और size को कहते हैं हम लोग wheatstone bridge इसी circuit को कहते हैं तो यहाँ पर देखो वही हुआ है मैंने चीजे समझा दिया देखो कैसे, 4 sided वाला ये वर्ग है, चारों में एक एक resistance जुड़ा है, एक diagonal में resistance जुड़ा है और दूसरे diagonal में battery जुड़ा है, अगर कभी ऐसा circuit होता है, तो इसको कहते है balanced wheat stone bridge और condition क्या होती है यहाँ पर V voltage की battery होगी अगर हम इसको P कह देते हैं इसको Q कह देते हैं, इसको R कह देते हैं, इसको S कह देते हैं, ठीक है, तो अगर ये 4 resistance है, तो बड़े बारी की से समझना मैं कैसे समझा रहा हूँ चीजों को, जहां पे diagonal वाला resistance जूड़ा है ना देख रोगे diagonal resistance, इसके उपर वाले resistance का ratio, मतलब P by Q is equal to R by S, अगर कभी कोई ऐ R by S का ratio सेम हो, तो इसको कहते हैं, wheat stone bridge, मन में doubt क्या उठता है, बच्चे इसी को गलती कर देते हैं, कहते हैं, सर, R को इधर भेज दीजे, Q को अधर भेज दीजे, तो हम लिख सकते है, P by R is equal to Q by S, कहते हैं सर, इसमें गलत क्या है, सही तो ये भी है, बात सही है, mathematically तो ये सही को मत कर देना, ये मत कह देना कि P by R का ratio Q by S हो जाए, तो wheat stone bridge गलत हो जागा, तो mathematically सही, बट ये आपको apply नहीं करना है, क्यों, क्योंकि wheat stone bridge में, जो diagonal में जुड़ा resistance होता है, इसके R पार का ratio लेते हैं, ये वाला ratio, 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 ये हम ratio ले है, सवाल को कैसे पहचाने, अब आपको समझाता हो कि सिर्फ देख के कैसे पहचानना है, ये तो सिर्फ theory था, नाम के लिए formality थी theory की, अब देखो कैसे questions को सिर्फ देख के पहचानेंगी, कैसे answer होगा, पहला question, सबसे most important, सबसे पहला most important question, कभी भी आपको तीन resistance जुड़ा म देखो यहां से मैं कितने सवाल generate कर रहा हूँ, एक दम बिल्कुल fix concept है, ठीक, तीन resistance है, R1, R2, R3, तो अगर ये simple जुड़ा है, तो आप कहोगे series order है, simple जोड़ोगे जोड़ोगे जोबी formula है, लेकिन concept को समझना, अगर मैं यहां से निकाल के एक wire यहां जोड़ दूँ, ऐस यहां से सवाल पूछे जाते हैं, यह सवाल ऐसे पूछे जाते हैं, बिल्कुल exact ऐसा है, तो जब तक ऐसा figure है, same, पहले type of numerical है, तो यह होता है, आपका तीनो का तीनो resistance parallel order है, यह तीनो के तीनो parallel order में है, आप इसका जवाब क्या दोगे, इसका जवाब दोगे, 1 by R is equal to, 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3, ठीक है, simply जब हम parallel order का formula लगाएंगे, तो parallel order का formula क्या होता है, यह वाला इस सवाल के लिए valid होगा, मतलब बिल्कुल fix concept है, आपको समझारों कहां पर बच्चे गलती करते हैं, तीन resistance अगर simply जुड़ा होता है, तो series में जोड़ देते, जो formula होता है, लेकिन अगर कभी उसी circuit में यहां से एक wire निकाले, कैसे, दो resistance के बीच में एक short circuit कर दे, दो resistance के बीच में एक short circuit कर दे, और उपर वाले दो resistance के बीच में एक short circuit कर दे, तो ऐसे resistance को parallel कहते हैं, सर आप कैसे जान गए, तो देखो होता क्या है, इस terminal को पकड़ो, यहां पे छुआ दो, और इस तर्मिनल को पकड़ो यहां पे चुआ दो और जब इस फिगर को देखोगे तो एक्चुल में ये फिगर ऐसा होता है एक्चुल में ये फिगर ऐसा होता है जब इसको मोडते हैं तो ऐसा फिगर बन जाता है ये फिगर सेम वैसा बन जाता है तो हम डैरेक्टली कहते हैं ये प की नहीं इसको कॉममिनेशन बनता हुआ और दिखा रहे हैं गए ताइप और दिखा देते तो अभी भी change नहीं हो है circuit, अभी भी ये parallel order है, तीन circuit हो, दो के बीच में 100 circuit, दो के बीच में 100 circuit, 100% sure है, ये अभी भी क्या है, parallel order है, यही formula valid होगा, ठीक है? और एक कुछ figure पे based question करवा देते हैं, जहाँ जहाँ आप गलती करते हो, वहीं पे मैं सुधार करना चाहरू, ठीक है? एक question का type मैं आपको दिखाता हूँ, जो की especially कुछ ऐसा है, देखो ये सबसे special type का एक सवाल है, कभी भी आपको ये figure वाला सवाल दिखे, R1, R2, R3, कैसा भी resistance हो? बड़े बारीकी से समझना ये हुआ क्या है? एक diagonal था, देखो, यहाँ से एक wire निकला, एक resistance ही आहाँ, एक resistance ही आहाँ, दूसरा resistance ही आहाँ, ये भी आपका parallel order, कैसे? तीनों को खीच दो, ये terminal पकलो, ये terminal पकलो, खीच दो, तो जब इसको खीच होगे, तो होगा क्या? ये point इसके पास चलाएगा, ये point इसके पास चलाए तो formula क्या लगेगा, 1 by R1, plus 1 by R2, plus 1 by R3, ये तीन टाइप के सवाल जो पूछे जाते हैं, आपके exam में, must case थे, इसलिए मैंने इसको समझाया, अब यहाँ से बस एक छोटा सा logic चेंज करेंगे, छोटा सा logic, तुरंथ हमारा सवाल चेंज हो जाएगा, किसमे? wheat stone bridge में, देखो अब कैसे? आई होब आप पूरा वीडियो देखेंगे, तो बिल्कुल समझ में आएगा, ठीक है ना? अब देखो क्या करते हैं? और जो short circuit था, यहाँ एक resistance जोड़ दें, अब यही combination आपका perfectly बन गया wheat stone bridge, यही फर्क था, यही फर्क था इस सवाल के combination में, बिल्कुल सीधा सा concept कहता है, जब तक दो resistance के बीच में short circuit था, वो था different type का circuit, लेकिन जैसे उसी short circuit में एक-एक resistance कोई भी जोड़ दो, तुरंथ यह बन जाता है wheat stone bridge का concept, तुरंथ यह सवाल बन जाता है आपका wheat stone bridge का concept, तो अब इसको कैसे solve करेंगे, इसको कैसे solve करेंगे, तो देखो यहाँ पर क्या करते हैं, इसको हम कह देते हैं, R4 और इसको कह देते हैं, R5, देखो मैं कहा क्या हो, once again इसको note कर देते हैं, ताकि आपको आये समझ में अ pills कि रहेंगे तीन ही रेजिस्टंस रहेंगे तीन ही रेजिस्टंस कोई भी धो सरकिट के बीच में क्या करवा दोών אז यह हम करवा दिये थो के बीच में सॉट सरकेट और बीच में एक जोड़ गए बजस्टंस ठिक अब अब उपर का दो बचा हुआ है, यहाँ पे पहले कराओ short circuit और बीच में जोड़ दो एक resistance, इस figure को कहते हैं perfectly balanced wheat stone bridge, अब value के अनुसार आपको बिल्कुल trick समझा रहा हूँ, दोनों में, अब मेरा मन किया, मैं A मान लिया, मैं B मान लिया, मैं C मान लिया, D and E मान लिया, दोनों questions क आपको direct concept समझाता हूँ कि सवाल को solve कैसे करोगे, चलो, बारी की से समझना चीज़ों को, ये वाला resistance और ये वाला, कौन-कौन सा, R1 और R5, आप सवाल को जब solve करोगे, तो अगर R1 by R5 is equal to, R3 by, R4 by R3, ये, अगर सवाल में ऐसा हूँ गया, तो आप तुरंत इसको solve करोगे कैसे wheatstone bridge मान के, और ये होगा, 100% से हो रहा है, ऐसे सवाल में होगा, कैसे हम पहचाने, गौर से देखो, ये है common circuit, जो diagonal था, figure के अनुसार जो diagonal था, वो ये है, इन दोनों का ratio, diagonal के एक साइड, इन दोनों का ratio, बराबर इन दोनों का ratio, ये कहलाता है wheatstone bridge का बिल्कुल perfect सवाल, और ऐसे सवालों में, R1 और R3 का ratio लेना, R4 और R3 का, अब ये वाला ratio लेना, इस सवाल के लिए ये थीम, आपको कि सर, इसको कैसे करें, तो इसको भी गौर से देखो, बीच वाला ये common circuit है, ये common है, इसको मत देखो, भूल जाओ, A और D को लो, उपर वाला, A और D, A by D is equal to, E by C, अगर circuit ऐसा हो गया, common हो गया, ये दोनों का resistance, बराबर ये दोनों का resistance, 100% से हो रहे, ये क्या है, wheat stone bridge का application है, और फिर आप simply solve कैसे करोगे, बीच वाले को गायब कर दो, क्योंकि wheat stone bridge में क्या होता है, बीच वाला गायब कर दो, अब कैसे, ये दोनों series, ये दोनों series, after parallel, answer आपका आजाएगा, तो एक सवाल को solve कर देते हैं, इसी पर बेज़, इसी concept पर बेज़ हम एक सवाल पूरा purely solve कर लेते हैं, तो चलो देखो कैसे क्या करते हैं, हमने मान लिया, 5 ohm, हमने मान लिया, 6 ohm, ठीक है, यहाँ पर हमने मान लिया, 10 ohm, और यहाँ पर हमने मान लिया, 12 ohm, ठीक है, बीच में हमने मान लिया, 8 ohm, अब ये सारे unknown value हटा दो, R1, R2, R3 जिते थे unknown value हटा दो, कुछ ऐसा सवाल दिया होगा, solve कैसे करेंगे, जब भी ऐसा circuit दिखें, तो आप चेक करो, ऊपर का दोनो, क्या 5 by 6 is equal to, 10 by 12 है, जरह लिखते हैं, 10 by 12, ये कट जाएगा क्या, तो ये हो जाएगा 5, ये हो जाएगा 6, अरे वा, ये तो दोनों स ये सेम है, अगर ये सेम है, तो ये क्या बन गया, W का मतलब wheat, S का मतलब stone, B का मतलब bridge, wheat stone bridge बन गया, तो अगर ये wheat stone bridge है, तो अब कैसे solve करें, beach वाले circuit को गायव कर दो directly, ठिक, इन दोनों को series, गौर से देखो, A को इधर खीचो, B को इधर खीचो, ये दोनों series, ये दोनों series and after parallel, तो चलो, इस question को completely solve कर देते हैं, और हमारा concept क्या हो जाएका, complete हो जागा इस सवाल का, series का formula क्या होता था, directly जुड़ जाता था, r बराबर r1 प्लस r2, directly जुड़ जाता है, तो 5 प्लस 6, उपर वाले के लिए, ठिक, उसी तरह नीचे वाले के लिए, 10 प्लस 12, 10 प्लस 12, तो ये कितना हो गया, 12, 10, 22, और 6, और 5, 11, अब ये दोनों कैसे दिख रहे हैं, parallel, तो directly solve कर दो, 1 by r is equal to 1 by r1 प्लस 1 by r2, और इसका जवाब हो गया, 1 by 10, sorry, 1 by 11 प्लस 1 by 22, और इस equation को solve कर लिजे, is equal to यहां से r की value निकाल लिजे, यही आपका exact answer हो जाएगा, ये जो तीन सवाल मैंने समझाया है, बिलकुल fix है, आपके book में ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं, वी सवाल बनता भी नहीं है, क्योंकि मैंने purely आपको वह concept बताया है, जो वी टिस्टोन बीज में always पूछे जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसका fix concept ही ही है, ठीक है, बीच वाले को गायब कर दो, ऊपर का दोनों series, नीचे का दोनों series, after parallel answer आपका आजाएगा, ठीक है, अब इसके अलावा जो और different सवाल होंगे, basic सवाल होंगे, basic सवाल का already आपको एक वीडियो और मिल जाएगा, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम basic सवाल के बारे में बात करेंगे, ये तो आपके conceptual सवाल थे, ठीक है, मिलते हैं दियर स्टोन, next topic पर, thank you.